नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश जोशी आपका फिर से स्वागत करता हूँ अपने Rooftop Organics गार्डन में। दोस्तों, आज एक हम ऐसे plant की बात करने जा रहे हैं जो बहुत सुंदर फ्लावरिंग देता है। इसके फ्लावर्स जो है ज़्यादातर गर्मियों के अंदर आते हैं और अक्टूबर नवंबर तक इसके फ्लावर्स रहते हैं। बहुत ज़्यादा संख्या में इसके फ्लावर्स आते हैं और साइज़ भी बहुत अच्छा होता है। आप जो मेरे पीछे देख रहे हैं, जी हाँ, आपने सही पहचाना, ये है Allamanda. एक ट्रम्पलेट शेप लिए हुए देखिए और लगभग इसकी ये पाँच पत्तियाँ होती हैं फ्लावर्स की ये, और ये साइज इसका काफ़ी अच्छा आता है और ये वाइन में भी आता है, झाड़ीनुमा में भी होता है और येलो, ऑरेंज और रेड तीन कलर के अंदर ये Allamanda हमारा आता है। दोस्तों, आप अभी जो देख रहे हैं मेरे पास जो अवेलेबल है वो इस समय रेड वाला है और साथ में आप ये जो देख रहे हैं, तो अगर आप Allamanda लगाना चाहते हैं तो ये बिल्कुल सही सीज़न है। आप कहीं से इसकी कटिंग ले आए या नर्सरी से एक छोटी सी पौध ले आइए, आपका ये सालों साल रहने वाला है। एक बार आप इस plant को लाएंगे तो आप कई सालों तक फिर आप इस plant को चला सकते हैं और साथ में इसकी कटिंग से आप कई प्लांट्स तैयार भी कर सकते हैं। बरसात के अंदर ही इनकी कटिंग लग जाती है। आप इसमें से छः या सात इंची की कोई भी जो है इस प्रकार से देखिए दोस्तों, ये स्टेम बिल्कुल कटिंग के लिए सही है और छः से सात इंची की कटिंग आप लेते हुए इसको बरसात में लगा देंगे तो आपकी ये ईजिली ग्रो हो जाती है और नेक्स्ट ईयर ये आपको फ्लावरिंग दे देगा। जो आप ये मेरा फ्लावर ये plant देख रहे हैं, ये लास्ट ईयर मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था और आप देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ हो गई है और पूरा ये फ्लावरिंग मेरे को भर भर के इसमें भी फ्लावरिंग आ रही है। और अगले एक आध साल की बात करूं तो जैसे ये बड़ा plant है, लगभग ये ऐसे ही मेरा बड़ा plant हो जाएगा। तो हम डिटेल में बात करेंगे इसकी पत्तियां क्यों पीली पड़ती हैं, ये क्यों ग्रो नहीं करता है, इसका डोरमेंसी पीरियड कौन सा होता है और इसकी सॉइल हमें कैसी चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले सॉइल की बात हो जाए। दोस्तों सॉइल आपको हमेशा इसकी वेल ड्रेन बनानी है, यानी कि मिट्टी में पानी अगर आप डालें तो पानी आपका निकल जाए। तो वेल ड्रेन बनाने के लिए आप अपनी गार्डन सॉइल लीजिए, तीन भाग इसमें कंपोस्ट डालिए। काव डंग इसको बहुत पसंद है, यानी कि गोबर की खाद। उसके अलावा आप कुछ वर्मी कंपोस्ट या किचन वेस्ट भी मिला सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए कि इसको थोड़ा सा काव डंग आप दे पाएँ। गोबर की अच्छी खाद पुरानी वाली हो तो वो उसका मिट्टी के साथ तीन भाग आप काव डंग कर दीजिए इसमें और दो भाग इसमें मिला दीजिए रेत। बस ये तीन चीज़ें आपको इसमें मिलानी है, कुछ और मिलाने की इसमें आवश्यकता नहीं मिलती। नीम खली ये कुछ भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप डालना चाहें अच्छी फ्लावरिंग के लिए तो इसमें दो तीन चम्मच आप बोन मिल के डाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों वो सब चीज़ें जब आप नया plant लगाते हैं इतना सब कुछ देने की ज़रूरत नहीं होती है। अभी अगर आप इस टाइम पर नर्सरी से इसको ख़रीद के ला रहे हैं तो आप इसको सिर्फ मिट्टी, रेत और खाद के अंदर, खाद भी ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा दो पार्ट बस उस उतना ही मिलाइए और इसको लगा दें तो आपका ये सीज़न में बहुत अच्छा चलेगा। अगली बारी जब फरवरी मार्च आएगा तब आप इसको थोड़ा सा रिपोर्ट करते हुए थोड़ा सा बड़े गमले के अंदर लगा दीजिए और तब इसके अंदर अच्छी खाद मिलाएंगे तो ये तीन चार महीने फिर ग्रोथ होगा और उसके पश्चात ही इसमें बहुत अच्छी आपकी फ्लावरिंग होगी।
तो ऐसी मिट्टी इसको चाहिए। इसकी एसिडिक मिट्टी ये लवर है, यानी कि इसकी मिट्टी का जो पीएच है वो लगभग छः, साढ़े छः के आसपास होना चाहिए। इस चीज़ का आप विशेष रूप से ध्यान रखें। अगर इसकी पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं, गिर रही हैं तो इसका मतलब है आप इसमें ओवर वाटरिंग कर रहे हैं। पत्तियाँ इसकी मुड़ रही हैं, ग्रो नहीं कर पा रही है तो इसका मतलब है इसकी सॉइल का पीएच भी आपके बिगड़ चुका है, आपका प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा है तो उसके पीएच को आप चेक करें, जैसे मैं आपके साथ एक वीडियो ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। तो ये सब कमियाँ इसके कारण इसमें आ सकती हैं। बहुत बहुत ज़्यादा इसको खाद देने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ती है। फरवरी मार्च के अंदर अगर आपने प्लांट लगाया हुआ है तो फरवरी मार्च में ही इसको आपने खाद देनी है और उसके बाद ये आपकी फ्लावरिंग अप्रैल या मई में दे देगा। अगर मई में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है 40 से ऊपर टेम्परेचर जाता है, फिर ये फ्लावरिंग नहीं देता है, फिर ये आपको फ्लावरिंग देगा जुलाई के अंदर। जुलाई के बाद पहली मानसून आती है, उसके बाद धीरे धीरे इसमें बर्ड्स बननी स्टार्ट होती है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और इवन मिड नवंबर तक इसमें फ्लावरिंग आती रहती है। नवंबर के बाद इसका डोरमेंसी का पीरियड स्टार्ट हो जाता है और फ्लावरिंग का साइज़ बहुत छोटा होता है और जो ये पत्ते हैं ये सारे झड़ने शुरू हो जाते हैं। आपको कई बार ऐसा लगेगा कि ये प्लांट मेरा मर सा रहा है, लेकिन विंटर के अंदर ये मरता नहीं है। जैसे भी हाल में है इसको वैसे ही छोड़ दें। सर्दियों में इसको पानी बहुत कम देना है आपने, लगातार पानी नहीं डालना है। पंद्रह दिन में एक बार इसमें थोड़ा सा पा, पानी डालें बस। और उसके साथ साथ इसमें ना आपको सर्दियों में इसमें कोई खाद डालनी है, कुछ नहीं करना है, इसको छोड़ दें। फरवरी आते ही इसकी प्रूनिंग कटिंग जितना करेंगे उतना ही अच्छा ग्रोथ करता है, क्योंकि ये बुश वाला है जो ये आप मेरे साथ मेरे सामने देख रहे हैं, ये बुश वाला है, तो इसको कटिंग प्रूनिंग बहुत पसंद है। चारों तरफ से इसको मैं बहुत हार्ड प्रूनिंग करता हूँ इसकी फरवरी के अंदर। इसकी जो सूखी सूखी डंडियाँ हो जाती है जो विंटर के अंदर, सबको काटते हुए इसको छोटा कर देता हूँ और इसको बुश इतना ही बनाए रखता हूँ। आप इसको अगले साल भी मेरे पास देखेंगे तो ये प्लांट का साइज़ लगभग इतना ही रहेगा। रीज़न यही होता है क्योंकि इसको हमने हार्ड प्रूनिंग की होती है। तो आपको अपने प्लांट की हार्ड प्रूनिंग करनी है, सॉफ्ट नहीं करना, ऊपर ऊपर से खूब नीचे से काटते हुए इसको छोटा कर देना है। तो ये दो तीन महीने बहुत अच्छी ग्रोथ लेगा और उसके बाद ये चार महीने आपको अच्छी फ्लावरिंग देता है। दोस्तों Allamanda वाइन के अंदर भी आता है, यानी कि इसको आप एज ए ऊपर वाइन के रूप में भी लगा सकते हैं, जो ऊपर एक बेल के रूप में चढ़ता है, वो भी बहुत, वो उसके फ्लावर्स थोड़ा साइज छोटे होते हैं और सेम मिट्टी आपकी वैसी लगेगी, उसी प्रकार से इसको आपने देखभाल करनी है। इसके अंदर मैं अगर माइट्स वगैरह की बात करूँ तो बहुत कम अटैक होता है, लेकिन फिर भी कभी-कभी आप इसमें नीम ऑयल वगैरह का स्प्रे कर देंगे तो आपका ये प्लांट बिल्कुल हेल्दी रहेगा। कोई बीमारी इसके अंदर ज़्यादातर नहीं आती है। पानी का ध्यान रखना है, ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। पानी आपने तभी डालना है जब ऊपर की मिट्टी लगभग सूख जाए। गीले के अंदर अगर आप इसको फिर से दोबारा से डाल देंगे तो फिर देखेंगे कि आपका प्लांट एकदम से जल्दी मर जाएगा। तो इस कुछ चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपका ये प्लांट आपको हमेशा फ्लावरिंग देता रहेगा और पूरे साल भर में आपको इसको कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं देना है।
आपने स्टार्टिंग में जैसे मैंने बताया, अच्छी तरह से उसको फर्टिलाइज करना है फरवरी के बाद, उसके बाद इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र पर रखें। जब इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है तो उस वक्त इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र दें, पोटास का पानी दीजिए, केले के छिलकों का जो मैं आपको बताता हूँ उसको इस पर डालते रहिए। कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र थोड़ा थोड़ा इसको देते रहे। सरसों की खली का आप इसको बिल्कुल दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फ्लावरिंग की संख्या अच्छी आएगी, फ्लावरिंग में चमक भी आएगी। लेकिन उस समय जब इसका फ्लावरिंग का सीज़न होता है उस समय ज़्यादा खाद देने से इसको बचें, अदरवाइज़ आपका प्लांट फिर हरा हो जाएगा, पत्ते इसके ज़्यादा होंगे और फिर फ्लावरिंग इसकी कम हो जाएगी। तो कुछ चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपका प्लांट बहुत अच्छा चलने वाला है। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। इस प्लांट को मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, आप भी लगाइए। इसके फूल बहुत अच्छे होते हैं और इतनी संख्या में आते हैं कि आप अपने घर में अपने भगवानों को भी इनको अर्पित कर सकते हैं। अपने गार्डन के फ्लावर्स अगर आप अपने भगवानों को चढ़ाते हैं तो Allamanda उनमें से एक प्लांट है जिसके फूल बहुत अच्छे होते हैं और अच्छी संख्या में भी आते हैं। जैसे आप ये देख रहे हैं हमारे हिबिस्कस के, देखिए दोस्तों शाम का वक्त है, हिबिस्कस का फ्लावर इस प्रकार से अब देखिए लगभग मुरझाना शुरू हो गया है। ये देखिए आप धीरे धीरे पूरे दिन भर में ये खिले होने के पश्चात अब धीरे धीरे समय आ जाता है कि मेरे ये हिबिस्कस के फ्लावर मुरझाने शुरू हो जाते हैं, यानी कि एक ही दिन चलते हैं। लेकिन फिर भी हमें हिबिस्कस बहुत पसंद है। लेकिन दोस्तों Allamanda का फ्लावर की मैं अगर बात करूं तो इसका जो फ्लावर है वो चार से पाँच दिन रहता है। बरसात के अंदर कई बार ज़्यादा जल्दी झड़ जाते हैं, लेकिन जनरली मैंने देखा है चार से पाँच दिन इसके फूल आपके चलते रहते हैं और अपने आप इसके फ्लावर्स फिर गिर जाते हैं। तो इसके फ्लावर्स की जो जो टाइम पीरियड है दोस्तों वो भी ज़्यादा होता है, ये भी एक हमें एडवांटेज होता है। तो दोस्तों देर मत करो, नर्सरी में जाइए, एक छोटा सा प्लांट लेके आइए, उसको ग्रो करिए और एक से दो, दो से चार आप Allamanda के पेड़ लगाइए। Allamanda अगर आपको कलर पसंद आ रहा है तो बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग देने वाला ऑप्शन है आपके पास। और एक पेरेनियल प्लांट है, जैसे मैंने बताया ये सालों साल चलता है। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में दोस्तों। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो कुछ कमेंट्स दे सकते हैं और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। फिर मिलते हैं, बाय बाय, नमस्कार।